आज हम आपके लिए लेके आए एकदम नए नाश्ते की रेसिपी जिसे बनाना बहुत आसान है। इसे हम गेहूं के आटे से बना के तैयार करेंगे। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए हमने यहाँ पे एक बड़ा सा बर्तन लिया है जिसमें हम डाल देंगे दो कप भर के गेहूँ का आटा। अगर आप इसमें एक कप मैदा और एक कप आटा डाल के बनाना चाहते हैं फिर भी बना सकते हैं, और मैदा अगर नहीं डालना चाहते हैं फिर भी ये जो नाश्ता है बहुत अच्छे बनेंगे। तो हम यहाँ पे सिर्फ दो ही कप गेहूँ का आटा लेंगे। और इसी के साथ साथ हम क्या करेंगे कि नाश्ता को अगर आपको खास्ता बनाना है तो इसमें सूजी डाल दें, और नहीं तो बिना सूजी का भी बना सकते हैं। तो हमने यहाँ पे दो कप भर के गेहूं का आटा लिया है। अब हम इसमें डाल देंगे आधा कप सूजी, बारीक वाली सूजी हमने ली है। अगर आपके पास बारीक वाली सूजी ना हो, मोटी वाली सूजी हो तो थोड़ा सा मिक्सी जार में आप ग्राइंड करके ले सकते हैं। अब इसी के साथ हम यहाँ पे डाल देंगे एक चम्मच भर के सफ़ेद वाली तिल, जिससे नाश्ते का टेस्ट भी अच्छा आएगा और देखने में भी ये अच्छा लगेगा। अब इसी के साथ साथ हम यहाँ पे थोड़ा सा सौंफ डाल देंगे। सौंफ डालने से नाश्ते का टेस्ट और भी बढ़ जाएगा। अब यहाँ पे हम डाल देंगे इलायची का पाउडर फ्लेवर के लिए। अब इसी के साथ साथ हम यहाँ पे डाल देंगे चीनी पाउडर एक कप भर के। हमने दो कप गेहूं का आटा लिया है तो इसके हिसाब से हमने एक कप चीनी पाउडर डाला है। मीठा आप अपने हिसाब से ले। अब इसी के साथ साथ हम यहाँ पे डाल देंगे थोड़ा सा मीठा सोडा एक चुटकी भर, जिससे आपके नाश्ते जो है बाहर से खास्ता और अंदर से मुलायम बन के तैयार होगा। अब इसी के साथ हम यहाँ पे डाल रहे हैं चार से पाँच बड़े चम्मच तेल। ये रिफाइंड ऑयल है जिससे नाश्ता आपका खास्ता बनेगा। ये तेल जो हम डाल रहे हैं मोयन के लिए डाल रहे हैं। अगर आप चाहे तो इसमें घी भी डाल सकते हैं। तो पहले हम सारे मिक्स मिश्रण को अच्छे से मिक्स कर लेंगे, मसलते हुए सूखे। उसके बाद हम पानी डालेंगे। पहले बहुत अच्छे से मिक्स करना है, जितना अच्छे से आप मिक्स कीजिएगा उतना ही टेस्टी बनेगा आपका नाश्ता, खास्ता बनेंगे। तो देख सकते हैं इसी तरह से अच्छे से मिक्स कर लेना और हम मुट्ठी बांध के देखेंगे कि इसमें कि इसमें ठीक से मोयन है कि नहीं। अगर ये मुट्ठी नहीं बन रहा है तो और थोड़ा सा इसमें तेल डाल तेल डाल दें, और अगर मुट्ठी बन रहा है तो फिर तेल और ना डालें। तो थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए हम क्या करेंगे कि एक टाइट सा डो जैसा बना के तैयार करेंगे, क्योंकि डो हमें ना तो ज़्यादा टाइट बनाना है और ना ही ज़्यादा गीला बनाना है। तो ये जो डो है हमारा बन के तैयार है। तो हम थोड़ा थोड़ा पोषण लेके लोइया जैसा बनाएंगे, दोनों हाथों की सहायता से बीच में रख के, और गोल बॉल जैसा बनाने के बाद दोनों हाथों से थोड़ा सा हम दबा देंगे, जिस तरह से कचौड़ी का लोइया होता है, देख सकते हैं। तो पहले हम इसी तरह से सारे लोइया को बना लेंगे, तब आपको नाश्ते बनाने में आसानी होगी और जल्दी भी बन के तैयार होगा। तो देख सकते हैं हम इसी तरह से सारे लोइया को बना लेंगे। और सारे लोइया बनाने के बाद एक ढक्कन लेंगे और ढक्कन की सहायता से इसे बीच में रख के दबा देंगे ताकि ये पेड़े के शेप का आ जाए। और किनारे का जो हिस्सा है अब हम साइड करके रख देंगे, इसको फेंकेंगे नहीं, इससे भी हम पेड़े बनाएंगे। तो इसी तरह से इसी साइज़ के हम एक ही साइज़ के सारे पेड़े को बना के तैयार कर लेना। उसके बाद हम तलेंगे, तभी आसानी होगी आपको। तो देख सकते इसको साइड करके हम रख दिए और इस तरह से हम पेड़ जैसा बना के सारा तैयार कर लेंगे। तो यहाँ जो हमारा सारा पेड़े है बन के तैयार है। अब चलते हैं गैस की तरफ।
तो यहाँ पे गैस पर हमने पहले से ही तेल गरम करके रखा है। अब तेल गरम तेल में हम सारे नाश्ते को डाल देंगे। आपका तेल में जितना एक बार में आ जाए आप नाश्ते को डाल दीजिए और गैस का फ्लेम मीडियम रख के हम उलट पुलट करते हुए फ्राई करेंगे। हाई फ्लेम में फ्राई नहीं करेंगे, नहीं तो फिर ये कच्चा रह जाएगा, क्योंकि अच्छे से हमें फ्राई करने, इसका कलर चेंज होने तक फ्राई करेंगे। तो एक एक करके हम सारे नाश्ते को डाल देंगे। छोटे छोटे पेड़े जैसे आपका नाश्ता जो है एक बार में बहुत सारे आ जाएंगे तेल में। तो ये देख सकते, इसे बनाने में पाँच से सात मिनट लगता है पकाने में, इसे ज़्यादा टाइम नहीं लगता है बनाने में, एकदम झटपट बनने वाला नाश्ता है ये। घर में पड़े सामानों से आप इस नाश्ते को बना के तैयार कर सकते हैं। त्यौहार वाले नाश्ते हैं ये, इस तीज में इस नाश्ते को ज़रूर बनाइए, सभी बहुत पसंद करेंगे, छोटे से लेके बड़े तक। तो देख सकते हैं इसका थोड़ा थोड़ा कलर चेंज हो रहा है और ये फूल के बड़े साइज भी हो गए हैं और क्रैक्स भी आ गए हैं थोड़ा सा। ये जो नाश्ता है बहुत ही खास्ता बन के तैयार होता है। इसे हम सिर्फ गेहूं के आटे से बना के तैयार किए हैं। इससे बाहर से कोई आपको सामान मंगाने की ज़रूरत नहीं है। घर में पड़े कुछ सामानों से आप बना के तैयार कर सकते हैं और आटे तो हर घर में पड़े रहते हैं। तो इसे उलट पुलट करते हुए अच्छे से फ्राई कर लेने और इसी तरह से हमें सारे नाश्ते को बना लेना। तो ये नाश्ते जो है हमारा अच्छे से फ्राई हो गए हैं। तो इसका जो एक्स्ट्रा तेल है निकालने के लिए हम इसमें सारे नाश्ते को निकाल लेंगे और इसका तेल को एकदम हटा देंगे ताकि ये अच्छे से तैयार हो जाए और इसका जो तेल है एक्स्ट्रा ये भी निकल जाए ताकि चिपचिपापन ना बने। तो देख सकते, देखने से ये कितने खास्ता लग रहे हैं। तो इसे हम सर्व कर लेते हैं। इस नाश्ते को आप कभी भी बना के खा सकते, झटपट बनने वाला नाश्ता है ये। इसे आप सिर्फ दस मिनट में बना के तैयार कर सकते, वो भी घर के सामानों से। सभी बहुत पसंद करेंगे। कोई भी त्यौहार हो या फिर कोई गेस्ट आ जाए घर में तो झटा झटपट से बना के तैयार कर सकते हैं। तो इसे हम तोड़ के दिखा देते हैं कि अंदर से कितने सॉफ्ट बन के तैयार हुए हैं और बाहर से कितने खास्ते हैं। मुंह में जाते घूम घुल जाने वाला नाश्ता है ये। तो देख सकते कितने अच्छे से बन के तैयार हो, इसका कलर भी एकदम अच्छे से चेंज हो गया। देखिए अंदर से कितने अच्छे से बन के तैयार हुआ है, बिल्कुल भी कच्चा नहीं है। तो इस रेसिपी को एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिए। इस तीज में आप इस खास्ते meetha mathri को ज़रूर बनाइए और वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आने पर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलते हैं और एक नए वीडियो के साथ।